peshab se protein ana एक तरीके की गंभीर बीमारी है और इस बीमारी का इलाज वक्त रहते ही आपको करवाना चाहिए। अगर आप इसमें देरी करेंगे या ढिलाई देंगे तो ये आप ही के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह हो सकता है। आज मैं आपको ऐसा एक नुस्खा बताने वाला हूँ जिसके प्रयोग से आपके peshab se protein आने की समस्या हमेशा के लिए ख़त्म हो सकती है। तो इसलिए पूरा वीडियो देखिएगा और मैं अनिल कुमार आप लोगों को स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल का नाम है health inning डॉट कॉम। और फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और फ्रेंड वीडियो को शेयर ज़रूर करें। अगर आपके पास कोई भी परेशानी है या आपको कुछ सुझाव चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं और उसका रिप्लाई मैं आपको ज़रूर दूंगा। तो चलिए फ्रेंड हमारा आज का वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड किडनी में इन्फेक्शन लगने का जो कारण होता है वो आपका हाई ब्लड प्रेशर होता है या डायबिटिक होता है या इसके और भी कारण होते हैं, जैसे आपके लीवर में कुछ गड़बड़ चल रही है तो उसकी वजह से भी आपकी किडनी में कुछ ना कुछ इन्फेक्शन हो जाता है और आपकी किडनी प्रोटीन का फिल्ट्रेशन सही से नहीं कर पाती है और इस प्रोटीन को आपकी यूरिन से बाहर करने लग जाती है। अगर ये समस्या पे आप गौर नहीं करेंगे और इसको हल्के में लेंगे तो कल ये बहुत बड़ी समस्या बन सकती है, ये आपको kidneyfailure भी दे सकता है। तो इसलिए इसको बहुत ज़्यादा अहमियत दीजिए और वक्त रहते इसका ट्रीटमेंट ज़रूर करवाइए। अगर आपको एलोपैथी दवाई से आराम नहीं आ रहा है और आपका प्रोटीन की समस्या आपकी दिन पर दिन बढ़ती ही जा रही है तो आप इस नुस्खे का प्रयोग कर सकते हैं। यह नुस्खा सभी उन किडनी रोगियों के लिए है जिनके यूरिन से प्रोटीन आता है, जिनका प्रोटीन प्लस वन है, प्लस टू है, प्लस थ्री है, प्लस फोर है या किसी को सिर्फ अभी प्रोटीन के ट्रेस आ रहे हैं तो उनके लिए सोने का सुहागा जैसा ये मेडिसिन काम करने वाली है। तो मैं आज आपको कुछ आयुर्वेदिक जड़ी बूटियाँ बताऊंगा और उनके प्रयोग से आपका प्रोटीन आने की समस्या हमेशा के लिए समाप्त हो सकती है। फ्रेंड ये मेडिसिन मेरे को आज से 16 साल पहले एक वैद्य ने बताई थी, उनके रिकमेंडेशन पे मैंने इसका इस्तेमाल किया था और इसका रिज़ल्ट भी मुझको मिला था। तो चलिए आप बात कर लेते हैं इस मेडिसिन के बारे में। तो फ्रेंड आप सबने पीपल का पेड़ तो देखा ही होगा। फ्रेंड पीपल का जो पेड़ होता है वो बहुत ज़्यादा गुणकारी होता है और उसके बहुत ज़्यादा आयुर्वेदिक लाभ भी होते हैं। तो फ्रेंड पीपल की छाल आपको 100 ग्राम ले लेनी है। अब बात कर लेते हैं हमारे दूसरे पौधे की ओर। तो फ्रेंड हमारा दूसरा पौधा है नीम का पौधा। तो फ्रेंड नीम जो होती है एंटीबैक्टीरियल का काम करती है और नीम जो होता है वो ब्लड का प्यूरिफिकेशन भी करता है। तो आपको 50 ग्राम नीम की छाल ले लेनी है। अब बात कर लेते हैं तीसरे पौधे की ओर। तो तीसरा पौधा हमारा अर्जुन का पौधा रहने वाला है, क्योंकि फ्रेंड अर्जुन का पौधा जो होता है हृदय रोगों से लेकर के आपके मूत्र रोगों, आपके खांसी, आपके कफ, आपके पित्त दोष, सब दोषों में काम करता है। तो अर्जुन की छाल बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। तो आपको अर्जुन की 100 ग्राम छाल ले लेनी है। अब बात करते हैं हमारे चौथे पौधे की ओर। तो फ्रेंड हमारा चौथा पौधा रहेगा पुनर्नवा, क्योंकि फ्रेंड पुनर्नवा के नाम में ही है पुनर्नवा, यानी दोबारा से ज़िंदा करने की ताकत या दोबारा से किसी पार्ट को रिकवर करने की शक्ति होती है इसके अंदर। और इसके बारे में मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, आप सब इसके बारे में जानते ही होंगे। तो फ्रेंड, आपको पुनर्नवा की जड़ ले लेनी है सूखी हुई, वो आपको डेढ़ सौ ग्राम लेनी है। अब बात कर लेते हैं कि आपको ये सारी मेडिसिन कहाँ से मिलेंगी। तो ये आपको सब पंसारी की दुकान पे मिलेगा, ये सब आपको पंसारी की दुकान पे मिल जाएगा। जैसा मैंने बताया है आपको उसी क्वांटिटी में ले लेना है। इसको अच्छे से आपको घर पे लाके वॉश कर लेना है और इसको सुखा लेना है एक दिन के लिए। जब ये सूख जाए उसके बाद इन सबको जिस क्वांटिटी में मैंने बताया है उसी क्वांटिटी में आपको ग्राइंडर में डाल के पीस लेना है, इसका महीन पाउडर बना लेना है। और जब इसका महीन पाउडर बन जाए तो आपको पाउडर को छान लेना है, मोटा मोटा पाउडर निकले उसको फिर से पीस लेना है, उसको फिर महीन कर लेना है। अब आपको इसकी दवाई बनाने का तरीका मैं बता देता हूँ। आपको क्या करना है कि इस पाउडर को दो चम्मच 400 ml पानी में डालना है और जब ये पानी आपका 100 ml रह जाएगा जल के, तब आपको छान करके इसको दिन में तीन बार पीना है और तीनों बार आपको नया ही बनाना है। ऐसा नहीं है कि आपने इकट्ठा ही 300 ml बना लिया तो आप पूरा दिन उसी को पी रहे हैं। जब भी आप इसको लें तो आप तीनों टाइम इसको फ्रेश ही बनाएं। और इसको लेने का तरीका यह है कि आप इसको खाली पेट लें, सुबह भी इसको खाली पेट लें, दोपहर में भी खाना खाने से एक घंटे पहले लें और रात को भी खाना खाने से पहले एक घंटे पहले लें। और फ्रेंड, इसके रिजल्ट बहुत ज़्यादा सकारात्मक मिलेगा आपको और आपकी proteinuria की समस्या हमेशा के लिए समाप्त हो सकेगी। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को समाप्त करते हैं। धन्यवाद।